CBSE Worldz में आपका स्वागत है। का नाम है Matter in our surroundings, उसकी Activity 1.1 करने वाले हैं। अब इस एक्टिविटी में हमें यह काम करना है कि एक 100 ml का beaker लेना है, जो कि हमने ले लिया है, और कह रहा है कि लगभग इसे आधा पानी से आपको भर देना है। मैं यहाँ 60 ml भरूंगा पानी से। तो हमने ये 60 ml पानी से भर दिया है इसे। अब कह रहा है इसके अंदर आपको डिसॉल्व करना है, चाहे आप शुगर ले लो या salt ले लो, इसे डिसॉल्व करना है। तो पहले हम कुछ इसमें salt डालते हैं और आप देखना इसका लेवल क्या ऊपर बढ़ता है। आप देख सकते हो इसका लेवल ऊपर जा रहा है, ठीक है, इसका लेवल बढ़ रहा है, ठीक है, इतना काफ़ी है। अब इससे अंदाज़ा आपको थोड़ा सा लग गया है कि इसका लेवल ऊपर चला गया। जब हमने salt डाला, आप शुगर भी यूज़ कर सकते हो, बस शुगर थोड़ा सा टाइम लेगी डिसॉल्व होने में, salt के पार्टिकल छोटे-छोटे होते हैं तो जल्दी हो जाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो कि लेवल हमारा ऊपर बढ़ गया है। अगर मैं इसे ऊपर से दिखाऊं तो आप देख सकते हो इसके नीचे salt है, ठीक है, सफेद सफेद। अब हम क्या करेंगे, ग्लास रॉड की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, ठीक है, पूरी तरह से डिसॉल्व करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे salt है। करीब 1 से 2 मिनट तक हमें इसे चलाते रहना पड़ेगा। आप देख सकते हो धीरे धीरे ये जो पानी स्टार्टिंग में हमारा थोड़ा सा वाइट जैसा हो गया था और काफी ढेर सारी salt नीचे आकर बैठ गई थी, अब वो salt गायब होने लगी है, ठीक है। मैं ऊपर से आपको फिर से दिखाता हूं। तो देख सकते हो अब salt लगभग ना के बराबर है, बिल्कुल ये खत्म सी हो गई है, थोड़ी थोड़ी बची है नीचे। और water का लेवल भी बहुत हल्का सा नीचे आता हुआ दिखेगा आपको, ठीक है। तो आप देख सकते हो लगभग ये 2 से 3 मिनट के अंदर water का लेवल फिर से जहां 60 पे था वहां पहुंच गया है। थोड़ा सा ऊपर ही दिख रहा होगा क्योंकि अभी पूरी तरह से salt dissolve नहीं हुई है, और salt के डिसॉल्व होने की कैपेसिटी होती है, उसके बाद salt dissolve नहीं होगी, ठीक है, इसीलिए कुछ पार्टिकल अभी भी इसके अंदर रह गए हैं जो डिसॉल्व नहीं हुए।
तो अब सवाल ये उठता है कि water का लेवल salt डालने पर ऊपर क्यों चला गया, फिर थोड़ी देर बाद नीचे क्यों आ गया, और जो salt हमने डाली थी थोड़ी देर बाद वो गायब कहाँ हो गई? तो इन सारे सवालों का जवाब अब हम देखते हैं। तो हमने एक्सपेरिमेंट में किया क्या था, beaker में पानी लिया था और उसके लेवल को हमने मार्क कर लिया था कि भैया यहाँ तक पानी है। फिर हमने salt डाला था, जैसा कि आप इस एनिमेशन में देख सकते हो, ये salt डाला और salt जाकर नीचे बैठ गई, ठीक है। ये आपकी salt है। अब जहां पर salt है, पहले यहाँ पर पानी था, जब salt आएगी तो इस पानी को यहाँ से हटाएगी, ऊपर की तरफ धक्का देगी, क्योंकि नीचे तो ये खुद बैठ गई, इसीलिए पानी का लेवल ऊपर उठ गया, ठीक है। एक बात तो ये हो गई। फिर पानी का लेवल नीचे क्यों आ गया, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब ये हमारी salt है, इसके बहुत छोटे छोटे दाने होते हैं, salt तो सभी ने देखी होगी। तो इसको अगर मैं जूम करूं और बड़ा करके दिखाऊं तो मान लो ये इतनी बड़ी हमारे salt का एक दाना है, एक दाना दाने को हम ले रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं। तो जो हमने पानी में डाला तो ये जो एक टुकड़ा था ना, ऐसे बहुत सारे हज़ारों टुकड़े रहे होंगे, एक चम्मच हमने डाला तो एक दो चम्मच जो डाला था, तो हम एक क्रिस्टल की बात कर रहे हैं, सिर्फ एक दाने की बात कर रहे हैं। तो पानी में जाने के बाद इसके टुकड़े होना शुरू हो जाएंगे। मान लो इसके इतने टुकड़े हो गए, ठीक है। अब इस एक टुकड़े को निकाल के हम बात करते हैं, फिर इस टुकड़े के कई टुकड़े हुए, ठीक है, और छोटा हो गया, फिर इसके भी और टुकड़े होंगे और छोटा हो गया। तो एक जो salt का दाना होता है ना, उसके करोड़ों छोटे छोटे टुकड़े हुए, इतने छोटे टुकड़े हो गए कि जैसा कि आपने लिक्विड के बारे में पढ़ा होगा कि जैसे सॉलिड क्या होता है, उसके मॉलिक्यूल्स ऐसे करीब करीब रहते हैं, ठीक है, लेकिन जो लिक्विड होता है उसके मॉलिक्यूल्स थोड़ा दूर दूर रहते हैं। अब दूर दूर रहते हैं तो इसके बीच में यहाँ खाली जगह होगी, तो इतने छोटे उस salt के पार्टिकल हो गए कि इस खाली जगह पर पहुंच गए। जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हो, ये येलो कलर वाले क्या हैं, salt के हमारे दाने हैं छोटे छोटे, और ये ब्लू कलर से जो है, जो सर्किल है, ये water के मॉलिक्यूल है। तो बीच में खाली जगह है। अब salt के दाने तो पहले बड़े बड़े थे, तो इस खाली जगह के बीच में नहीं आ सकते थे, इसीलिए water के मॉलिक्यूल्स को ऊपर की तरफ इन्होंने धक्का दिया, इसीलिए water का लेवल बढ़ गया। लेकिन अब पानी में जाने के बाद इसके टुकड़े होंगे, ठीक है, जैसे मान लो यहाँ से एक टुकड़ा कट के निकल गया, तो अब ये यहाँ आ गया, अब यहाँ पर तो खाली जगह है तो यहाँ चला गया। इसी तरह जितने भी ये salt के पार्टिकल्स थे, salt के जो क्रिस्टल थे, दाने थे, उनके बहुत छोटे छोटे टुकड़े हुए और इन्हीं water के बीच में, water के मॉलिक्यूल्स के बीच में जो खाली जगह थी वहां पर फिट हो गए। तो इसीलिए water का लेवल फिर से नीचे आ गया और इतने छोटे टुकड़े हो गए कि हम आंख से देख नहीं सकते, इसीलिए हमें थोड़ी देर बाद वो salt के पार्टिकल दिखना बंद हो गए। तो वो कहीं गायब नहीं हुए थे, बल्कि बहुत छोटे टुकड़े हो गए थे और water के मॉलिक्यूल्स के बीच में जाके फिट हो गए थे। तो ये था इस एक्टिविटी में। तो इसमें यही चीज़ आपको इस एक्टिविटी में समझनी है कि जो Matter है ना, वो बहुत छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना है, इतने छोटे जिसे हम डायरेक्ट अपनी आंखों से देख भी नहीं।